एक शेर का शिकार करेंगे तो एक करोड मिलेगा और एक करोड में हमारा बेल हो जाएगा अपने लोगों से कहो एक शेर को मार कर लेकर आए और धैर करेंगे द मुझ कर ल को एक लुटब मजबस्चомु ञिरिण क्इ़ जएफर चंदन के मंदिर में पैदा हुआ हूँ, देवी मास्तिमा के गोद में शेरनी का दूद पीकर मैं बड़ा हुआ हूँ, शेर का शिकार करना कभी सपने में भी मत सोचना, वर्न मैं तेरा ही शिकार करके तेरी छाती चीर कर देवी मास्तिमा के चर्णों में तेरा खून चड़ा शेर हूँ आए बुठे हवा मत दिखा ये हवा मौसम की तरह बदलने वाली हवा नहीं है खून में ही ये हवा शामिल है जब से पैदा हुआ हूँ तब से है मेनत के पसीने में दिखती है और इतना ही नहीं दुनिया के सारी माताओं का आशिरवाद मुझे मिला हुआ है ये हवा जिन्दगी मिट्टी में मिल जाने के बाद भी रहेगी मुझे आने के बाद मियाओ कहने वाली बिल्ली शेर नहीं बन जाती जाती है कुट्टे बोड़ा कहा थाना मुझे का झाल क्या लुट्टे नां क्या लुट्ट क्याल क्या है खुँआ झाजा स सकता है मैं गौड़ क्या वो इतने खतरनाक हैं He was a very nice man Very interesting too Maasthi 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 माओ के मंदिर में जाना है कि मास्ते कहा है तो है कि मामा क्या हूँ आप इस तरह शोर क्यों मचा रही है आपको ऐसे चिलाते मैंने कभी नहीं देखा अखिर हुआ यहाए मुझे ठीक नहीं लग रहा मुझे बास्ती के मंद्र में जा रहा है चल्दे मास्ती को बला हाँ मैं लेकर आता हूं से आप यहीं पर बैठिए है मास्ती है भी मामा बहुत जोर से तेरा नाम पुकार रही है मेरे साथ जल्दी चल्द है पृश को बल्याओ लेकर रहे हैं भी माम पूल्दी बल्से कहा है मेरे समय इètres बयां माम मुर्ण बल्से का फिल्यार्ग जह अastaहा है टख का आता है लेकर है यह सित है। पृण बार बताता यॉuds सकते हैं जब अम्मा को आवाज देते थे तब मंदिर से गंडियों की आवाज सुधा ही देती थी लेकिन आज हामोशी अचर येकिन हुआ है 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 जो नहीं होना चाहिए वहीं हो रहा है मास्ती माँ मामा मामा बीमा दादी को क्या हुआ है उनकी आखों को क्या हुआ वो बोल रही थी कि कुछ बहुत बुरा होने वाला है नहीं बेटा जोर से बारिश आएगी उसके बाद सब ठीक हो जाएगा देखो बिजली कैसे चमक रही है ओहो और तुम्हें सुभा स्कूल भी जाना है ना चलो सोजाओ बेटा जल्दी से सोजाओ लला लला लोरी तूट की कटोरी लला लला लोरी लला लोरी जाना है लला लोरी जाना है भी लोरी जाना है या नग्टेट पना। झाल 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 आपके पापा घर में हैं आपके पापा घर में हैं हाँ वो अंदर हैं वो पागल है उसे कुछ मेडेसिंस दे रहे हैं कार्ण प्रूजिंग र리लो मेझे शेंको बाता हम रहे लो उता है आर झाल में टाग मतना नहीं तो मार जाएगा हम शेर को मार कर उसकी चम्री बेचते हैं खबरदार अगर तु बीच में आया हुझ हुझ वे दो बूह जजोगे it dei किर ले ये बन्वाол के फुनित आर रहा सिस्क पर प्रित किरेश हो मैं भी वे पट आर किरे दो व है जयर किरे जब वे वहाथ जिसे हम ठतावार को सकंद मैं तयाओ ход तयाओ तयाओ कौन है तुम्हारे पीछे कौन है तुम्हारे पीछे कौन है जहीं बताऊंगा कि अफ्वारे जाराए कर दो अब देखना वह महारा के सबसे क्या बोलेगा उसे भूत नहीं मारा है शेर ने मारा और इसको इसे किसी भूत नहीं मारा इसे शेर ने मारा है कि क्यों रहा है चैना है अब चलो हो गया जाओ ताल आपके पास जाकर मचली पकड़ो ठीक है अब तक तो शेर नहीं किसी की जन नहीं ली थी और नहीं तो क्या ताट जी मुझी शॉपिंग करना है मेरे साथ टाउन चलेंगे प्लीज चले हाँ ठीक है बेटा इन्हें खरीदारी करनी है बाजार जान एक दिन इस धर्ती को बंजर होने से बचाने की जिम्मेदारी हमारे इस फॉरिस डिपार्टमेंट पर है अधे सेम टाइम ये सामाने जनता की जिम्मेदारी भी होनी चाहिए पर कैसे हमें उन लोगों को एजुकेट करना होगा सेव टाइगर हमारे घर में हम नल खोलेंगे ये तो पानी आता है और ये पानी आने की वज़य है शेर स्ट्रेंज इसंट इस ट्रू सी दे प्रेजेंटेशन ये देखिए शाकाहरी प्राणी जैसे हीरन घरगोश हाथी जिराफ भैस एक्सेटरा और कार्निवोर्स दे इट मीट मतलब मांसा हरी प्राणी ये शाकाहरी प्राणियों की शिकार करके एको सिस्ट्रूं को बैलेंस करते हैं लाइक लायन टाइगर चीता लेपर्ड अमंग दीज दे मेजर अनिमल इस आर टाइगर स्पेशली मंगुलियन कंट्रीज में शेर का मास हड्डियां चमडी हर एक चीजों का बहुत बहुत दिमांड है इस इसलिए शिकार करने वालों की वजह से टाइगर्स की संख्या कम होती जाएगी और हमारे शाकाहरी प्राणियों की संख्या बढ़ती जाएगी ये प्राणी हमारे पूरे जंगल को खाकर खत्म कर देंगे तब हमारा पूरा जंगल वीरान हो जाएगा जब बारिश होती है तो बारिश का पूरा पानी सीधे सीधे धरती में समय जाता है जिसकी वज़े से soil erosion होता है वो बारिश का पानी नदी तक पहुँचने तक अपने साथ सारी मिट्टी लेकर जाएगा उस नदी तक उस नदी का पानी पूरे जलासे को divert करते वक उसमें मिट्टी की मात्रा ज्यादा हो जाएगी और पानी की मात्रा कम हो जाएगी जंगल को बचाओ, प्राणियों को बचाओ, हमारे टाइगर्स को बचाओ ये लोगों को समझाना होगा Mr. मूर्ती, particularly हमारे करनाटक में आपकी रेंज में टाइगर्स की संख्या ज्यादा है अभी अभी वहां से शेरो की missing होने की बात हमारे कानों में पड़ी है यू बेटर बी serious, otherwise I might have to take serious action against you मेडम, हमारे रेंज के सभी आफिसेस की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है लेकिन वहां जंगल के लोगों का कहना है कि भूतों की वज़े से शेरो की संख्या कम होती जा रही है वाट रबिश भूत जनता के अंधविश्वास को हटा कर उन्हें educate कीजिए यू कांट पे गिविग में स्टूपड एक्सक्यूजिस लाग दिस आइए एक्सपेक्ट मोर फ्रॉर्म ओफिसर्स ओके स्पेशली फ्रॉम यू परमेश्वर हां साब लड़ा किसी बार के पास रोको जी बहुत अच्छा है कि दादाची टावल्स भी लेने हैं दो मिनिट है ले लो बेटी ले लो इसका बिल क्लियर होगे है ना इन्हें जो भी चाहिए दे दो बार बार आना नहीं पड़ेगा क्या है कि हम अंदर जंगल में रहते हैं ना तो हमारे लिए यहां आना बड़ा मुश्किए पता चल ग कि अधिए चलिए हुआ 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 है तुम यह सारे कवर शॉप में छोड़कर चलिया थी भावया नाम की रड़क्यों से यहां छोड़ गई है कि भावया उसने का तुमारी फ्रेंड है वो पापा इस नाम की मेरी कोई फ्रेंड नहीं है तो फिर हो सकता है वो शॉप में काम करने वाली लड़की हो अब आहां बिल्कुल हो सकता है वापा मैं चलती हूं हुआ हूआ है लिसन्टो में इस इस तो यह जो नहीं तो नहीं को जो देखा न तो इसका अंजाम जो होगा उसके बारे में तुमने कभी सोचा को hmmm, you have to go back to London you better be serious, otherwise I might have to take serious action against you when the wind will come to your face, then you will go back to your face साब कोई आपसे बात करना चाहता है connect करो hello, hello hello, दन्पाल yes, अगर तुम ढंक से काम नहीं करोगे, तो मैं तुम्हें माड आलूँगा it's very serious मैंने काफी पैसे advance लिये हुए है ये operation किसी भी हाल में होना चाहिए, समझ गए? आप तो जानते ही हैं, मैं इसको लेकर बहुत serious हूँ तो? इसके लिए मैंने एक plan बनाया है मेरे senior officer को मुझे पर doubt हो गया है तो अब से share का शिकार करना जरा मुश्किल होगा actually, अभी कुछ दिनों में ही गर्मियों का मौसम आ जाएगा forest completely dry हो जाएगा मेरी study के हिसाब से 72 points में अगर आग लगा दी जाए तो पूरा जंगल ही जल कर राख हो जाएगा उस आग से डर कर जंगल के सारे जानवर अपनी जान बचाने के लिए भागेंगे वहां से लेकिन समझधार जाने जाने वाला शेर यकीनं बैक वटर के पास पहुचेगा इस जंगल में करीब 400 शेर हैं और उन में से कम से कम 300 शेर अपनी जान बचाने के लिए बैक वटर के पास आएगे हमारे कम से कम 100 experts बैक वटर के पास उन शेरों के इंतिजार में बैठे रहेंगे उन सभी शेरों को मारने के बाद उन सभी मारे गए शेरों के नाखून, खाल, हड्डियां, मांस इन सभी को अलग-अलग करके कंटेनर में रखकर बैक वाटर के पानी के नीचे छिपा दिया तो फेर, depending on the demand, उन्हें लिफ्ट कर सकते हैं वेरी गुड आइडिया, लेकिन गव्ब्मेंट की तरफ से कोई प्रॉब्म नहीं होगी अपसिलिटली नो प्रॉब्म सेर, उस समय फॉरस डिपार्टमेंट, पुलिस डिपार्टमेंट, गव्ब्मेंट, और पब्लिक सभी का कंसेंट्रेशन आग को बुझाने में लगा होगा, इट्स यूज एरिया, अपने ओपरेशन में किसी का ध्यान नहीं होगा इन फैक्ट, इट्स असेफ गेब, इन सबसे पहले उस मास्ती की मौत हो जाएगी हाँ, बहुत जल्द, मैं इस प्लान को एक्शन में ले रहूंगा, वी हैव तो अचीव इट, गो अहेड, थैंक यू हमाईब चुआएब की अचीव मैंन इसकता प्रहूंग! और को यू प्लाव, इस भी हो ऊचीव थाएब वी है पहले जाएगी की मैं अचीव, पहले वीज़ sa में अचीव चाहएब मैंन उदेग प्लाव, वीज़ तो ये रहाएब कर दो अ कह भारए말 आजा सरकार तुझे इसलिए खाना दे रही है ताके तु इस जंगल और यहां के प्राणियों को बचाए लेकिन तु इस जंगल और जंगल के प्राणियों को मारने का प्लान बना रहा है तु एक एक करके अपने आपनी भीजेगा और मैं उन्हें मारता चला जाओंगा सरकारी काम को भगवान का काम का जाता है मगर ऐसी सरकार में तुझ जैसे अधिकालियों को जीने का कोई हग नहीं होता तुझ जैसे इंसान का अंत होना ही चाहिए जब किसी बेजुबान चानवर को तो मारते हो तो उन्हें कितना डर लगता जानते हो वही डर आज मैं तुझे दिखाना चाहता हो जब मत सामने होती है तो कैसा लगता है जानता है तो जाते एक अपने आपको डर से कैसे खना प्राय मौद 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 कि आते ही तेरी खबरहट शिरू हो गई ना आज मैं तुझे वह मौद दिखाऊंगा चलू बच क्राओब अचर यह तो सच में चमतकार है वो यहीं पर से गिरे हैं पोस्ट मॉटम के रिपोर्ट के अनुसार उनके बॉड़ी पर कोई भी धक्का मारने वाला प्रेशर पॉइंट्स नहीं है वो मरने से पहले बहुत भागे हैं और उनके शरीर में अलकॉल का कंटेंट बहुत ज्यादा है According to the reports, जिस जगह पे हत्या हुई वहाँ पे दो लोगों के फुट्प्रिंट्स है एक जिस स्वेक्ति की मौत हुई है यानि आपके पिता और दूसरा आपका Any clue? जिस स्वेक्ति की मौत है इस तरफ क्या है? मुझे उस तरफ से एक आवाज आई मैंने हर तरफ तरफ तेखा वरा कोल नहीं था उसके अलावा सा मैं और कुछ भी नहीं जानती पापा की मौत की वज़े से मैं सद्मे में हुझा जब तक इंवेस्टिगेशन पूरी नहीं होती आप इस जगे को छोड़ कर नहीं जा सकती पापाशपोर्ट बेटी मौत कहां पर नहीं है हर जगे तो मौझूद है हाँ तुम्हे इसका सामना करना होगा जीना होगा सब कुछ भूल कर हाँ बेटी तुम्हारे पिता तुम्हे यहाँ अकेला छोड़कर नहीं गए नाना बेटी हम सब हैना यहाँ औरे गाउंवाले हैं तुम्हारे साथ रोव मत बेटी रोव मत तुम हिम्मत से काम लो हिम्मत रखो बेटी हिम्मत रखो सब अच्छाब जाएगा हाँ हाँ पहले उसे खत्म करना है अपने आदमियों को एक एक करके वो मारता जा रहा है इस बार उसने हमारे मेन आदमी को ही मार दिया लेकिन ये हमारे लिए चेकमेट नहीं होगा वो ताकतवर है ये बात आर एफ एम मूर्ती ने मरने से पहले ही बताई थी कंसाइन्मेंट पूरा करेंगे ये बात बोलकर हमने एडवांस भी ले लिया है वी शुट टेक हीम सीरियसली अफकोर्स मैं ऐसा इंतिजाम करूंगा बीना गोली की आवाज के उसका दिल खामोश हो जाएगा का बात जні करएग्डेश क Oreo कर दो कर मैं एम करदेश कर दो कि अफिछ देरो अफिए प्रच अफिए प्रच अफ़िए है जिए जिसने बेजाये उसे जाकर बोल उसे मारें बिना में नहीं रहोंगा रुको अभी यहां पर जो हमारे अधिकारी आने वाले हैं वो बहुत ही स्ट्रिक्ट हैं समय की पाबंदी करतव विनिष्ठा उन्हें बहुत पसंद है बजा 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 मुझे यहार पसंद नहीं है आहार पसंद है इन आडंबर और दिखावों में मैं नहीं आता इने मेरा जूता रास आता है हर्याली मेरी सांस है जल को बचाओ जंगल को बचाओ सरकारी काम को उपर वाले का आशिर्वाद समझने वाला यह निष्ठावन सीनियर अधिकारी है जैसिण हां मोटू एक हार तो इस अदमी खराब कर दिया बड़े साब आएंगे तो नहीं क्या पैने एंगे क्या करेंगे हम पता अरे मैं क्या करूं नारायर मैं साब को लेने के लिए बस्टेंड पर गया था वहां पर यह आदमी अक्यले ख़ड़ा था अब इसने ड्रेस लुको आपके प्यार और विश्वास के लिए आप सबका धन्यवाद मगर ये सब चीजे में ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं करता हूं अपने इस इलाके में काम करते हुए हमारे आरे एफ मूर्ति की अचानक मौत हो जाने के कारण उन्हें शक्धान जली अर्पित करते हैं और अपना काम शुरू करते हैं क्यों नाराण स्वामी जी साथ टाइम पर पिक अप करने के लिए गाड़ी भेजनी है यह आपको नहीं पता सुर्य साथ कि आप अकेली नहीं है हम सब साथ हैं दुखी मत होई यह कि बेटी बेटी यहाँ अकेली क्या कर रही हो आपका इंतिजार कर रहे थी मेरा इंतिजार मुझे आप से दो सवाल पूछने हैं अच्छा पूछो बेटी पूछो लग्ता जी हैं वो किसका है दरसल मेरी बेटी पास वाले गाउं के एक लड़के को चाहती थी दोनोंने शादी कर ली मैं अच्छी तरह जानता था कि लोग हमें जीने नहीं देंगे इसलिए मैंने उन दोनों को बुला कर कहा तुम दोनों कहीं दूर चले जाओ जब यह मामला पूरी तरह से चांत हो जाएगा तो आपस आजाना जब दोनों आये तो जैसा सोचा था वैसा नहीं हुआ समाज के लोगों ने उन्हें पीट-पीट कर माहर डाला वह बच्ची मेरी नातिन है और उसके लिए मास्ती ही उसकी माह है उसका पिता है सब कुछ वही है वेटी यही है उस बच् प्यार करता था क्या हां हां बेटी यही दुनिया है कौन किसे कब प्यार कर बैठे कौन जानता है बेटी यह लो ओड़ो लड़कियों को घुमते वक्त कपड़ों पर ध्यान रखना चाहिए कमाल है अरे इसी क्यों देख रही हो थोड़ा हसो ना ठीक है अब जाओ यहां से पता नहीं किस पागल से पाला पड़ गया प्यार का क्या मतलब है वो तो मुझे नहीं पता मुझे पता है क्या होता है वो पहले हम दोनों को शादी करनी चाहिए और फिर और फिर मुझे तुम्हें हमेशा के लिए जी जी करके बुलाना पड़ेगा फिर मुझे माता पिता को बुला कर हमेशा तुम्हारे साथ ही जीना पड़ेगा और और तुम्हारे माता पिता बन जाएंगे यह ठीक है एक तरह से अच्छा यह भविया यह भविया पहले हम शादी करेंगे जाएंगे पहले पहले हम वाहाँ प्रिख यह बाएंगे वाव तुम्हारे साथ ऐसे ही रहने का दिल करता है मगर मास्तीप मुझे बहुत डर लग रहा है डर किस बात का पीता जोर चाचा को हमारे बारे में पता चल गया है आज तक मेरे घर के अंदर आकर वो भी मेरे सामने आकर मुझसे इस तरह की बात किसी ने नहीं की थी मैंने ये बात उसी दिन कहीं थी कि ये गली में घूमने वाला कुट्टा है इसे ऐसे पाल पोश कर मेरी होती ही तो मास्ती तो इसका बाप है इसलिए में छोड़ रहा हूं यह मेरी है इस मास्ती की अमानत है यह कल सुभा सूरा जुगने से पहले ही इसके पैरों में पायल हाथों में चूडिया और मांग में सिंदुर लगा कर अपनी पतनी बनाकर ले जाओंगा बेटी के अपती के पैर धोकर घर में बुलाना यह आपकी संस्कृती होनी चाहिए अगर हिम्मत है तो फिर मंगल सूत्र पहनाते वक्त बीच में आकर दिखाना वहीं पर एक-एक कुमार डालूंगा और समाधी बना दूंगा चाचा पिताचे मैं मास्ते से बहुत प्यार करते हो पिताचे प्लीज पिताचे यह इस घर की बेटी है इसे लिए यह हमेशा प्तसंद रहे हमेशा खुश रहे काली यह लड़की मेरे घर में हंस्ते हुए आनी चाहिए उसकी बजाए अगर इसके शरीर पर जरा सभी मार का निशान मुझे दिखाई दिया तो तेरे भावी के गले में रहने वाला यह जो मंगल सूत रहना वो दीवार पर लटका हुआ दिखेगा अभी तो यह उसके पास जाएगी पर वहां से यह दोनों सीधा शमशान जाएगे अभी तो यह जाएगे बेटी हमारी जिन्दगी भी क्या क्या रंग दिखाती है उस घटना के बाद मास्ती खामोश हो गया सब यही सोचते थे कि मास्ती हमेशा के लिए गूंगा हो गया लेकिन मास्ती मा की कृपा से वो ठीक हो गया उसके बाद बेटी मास्ती को लगता है कि भव्या जिन्दा है और इसी के भरोसे तो वो अभी तक जी रहा है हाँ गाउवाले भी यही कहते हैं हाँ कभी कभी उसे तो वो यहीं कहीं आसपास दिखती भी है हम जंगल वाले सिर्फ दो ही बातों को मानते एक भगवान को दूसरा भूत को अपना मास्ती यह मास्ती चला कहां गया ए मास्ती कहां चले गए दिख नहीं रहे देखो मेरे साथ कौन आया है ए मास्ती अरे तुम यहां हो भी या नहीं हो हाँ हाँ बेटी तुम इस तरह से मुझे घोर कर क्यूं देख रही हो बेटी क्या हुआ अब क्या ओगया था तुम्हें कुछनी दादा जी घृती तुम समाधी बेठी हो पडल वो माफी मागो हां स्जाय तुम हां तो मन ज्यादा देर नहीं रुकना चाहिए हां चलो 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 जल्स बेटी में यहां पर जल्दी नहीं आता कोई काम हो तभी आता हूँ हाँ चला बेटा क्या हो बेटा यहां क्यों आयो क्यों आयो बेटा और अके लिए आयो मुझे मापिता जी चाहिए जब मैं एक बार गने जंगल में जा रहा था रास्ता कच्छा था और पक डंडी पाई हुआ थी जोड़ा माता का वाहन सामने कर दो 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 क्या रहा है गन उठाना अरे क्या कर आप भी लेफट हैंड से शूट कर दो अरे दे दे यह तो इधर ही आ रहा है क्या करें क्यों आया किसली आया कि कि अरे कोई बचा हावा में कोली चलाई है सर वो भाग जाएगा अरे यह क्या शेयर तो बापस जारा है पर डेके सर शेर वापस जारा है अरे क्या रहा है इसिलिए आपकी पalटी हो गई तो चलता हूँ कर देता हूं नहीं सर बैसे चली जा पर देरा हूं इस मास्ती ने हमारे सभी आदमियों को बेरहमी से मार डाला है मास्ती को हर हाल में मारना है तरहें स मारस पके हEstृ गर शे नाखरन के liberty वे राला है कि एको बेह परुजकी को ए। उद ठी है मास्ती तुम्हारे घर में चुछ लड़की की फोटो है ना वो लड़की जब मैं आहां रही थी मेरे कप्रे लेकर चली गई वह यहीं पर्दी मुझे बहुत डर लग रहा है मास्ती देखिए यह जंगल है यहां सभी तरह की शक्ति आ रहती है इसलिए आपको होशिया रहना ह होगा एक शेर एक करोड़ एप्रोक्सिमेटली लगभग साढ़े तीन सौ टाइगर्स तुम्हें देंगे साढ़े तीन सौ करोड़ यह है आपरेशन मास्ती गुड़ी है वी नीड और सपोर्ट एस्पेशली आपकी मिस्टर आरेफो हम जंगल के सौ पॉइंट्स में आग लगाएंगे तो कम से कम साढ़े तीन सौ शेर इस तलाब के पास आएंगे हमारे दो सो लोग वहां तयार रहेंगे यानि कि खेल हमारे हाथ में है वालुक अट ख्लिपिंग कि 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 झाल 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 कर दो कि अर दो ऑफनार थे कर दो खरिए लाए इस पर दोर बाईयों कर दो ए को ऊड़ा नहीं है कि अअ आ अगान खरिए लाही है कर दो कर दो कर दो कर हो तुम है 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 भव्या क्यों पैचाना नहीं क्या पैचान दिया क्या चाहिए तुम्हें मुझे मास्ती को देखना है हाँ ठीक है बुलाती हूं पी मामा आपको उसे बोलना चाहिए था ना दूसरी शादी करने के लिए क्या हो दादी? पास्ती देख लिया ना जाओ मुझे इससे बात करनी है बात करो अपने हाथों से एक बार खाना खिलाओगे अरे कोई थोड़ा खाना लाकर दोना ही से कि परो दोना रखए कि मॉस्टी अब जाओ और कितनी देर तक इस बच्ची के शहरी में रहोगी तुम कि याओ जाती हूं एक बात कहना है एक बात बस एक ही बात नहीं तो बहुत पच्चता होगी कुछ दुष्ट लोग इस चंगल को आग लगाने का प्लान बना रहे हैं इस चंगल में रहने वाले सभी शेरों को मारने का प्लान बना रहे हैं इस चंगल के रखवाले मेरे मास्त को मारने का प्लान बना रहे हैं क्या है कि भगवान को मानती हो तो भूत को भी मानों जंगल जाएगा शेर भी जाएगा उसके बाद नाश होगा सर्वनाश होगा जंगल को बचाओ जंगल को बचाओ कौन है वो बेटी हमारे गाव में लड़की पर भूत चड़ाया है साब वो बोल रही थी कि जंगल में आग लगने वाली है सबी शेर मर जाएंगे और हमारा ये मास्ती भी मर जाएगा ऐसा बोल रही थी हमना समझ लोग हैं हमें क्या करना है पता नहीं है सरकार से बोलकर हमारे जंगल को बचा लीजिये हमें इस जंगल में रहने का मौका देजिये इंसानों में भगवान का आना जोuld और अप लोग हां इसलिए क्याता हूं पढ़ना लिखना ज़रूरी है तब जाकर आप बदलेंगे और देश को बदल पाएंगे इसी दर विटनेस नॉंसेंस क्या है मालिक जाने के लिए बोल रहा हूं ना चलिए चलिए भीमा अंदर आएए अंदर आकर बैठिये ए शिवापा हमारा तेरे घर के साथ रिष्टा बढ़ाने का मौका पंद्रह साल पहले ही खतम हो चुका है बोलो हां पंद्रह सालों से तुम हम लोगों से बदला लेते आये हो अब हमारी मास्ती देवी पूरे जंगल से बदला लेना चाहती है अब यहां कोई नहीं बचेगा सब खत्म हो जाएगा आग से बहेंकर आग से इस जंगल की हर चीज़ जलकर खाक हो जाएगी ऐसा उस साय ने कहा है अभी भी वक्त है सब लोग गुस्सा छोड़ दो सब कुछ भूल जाओ हां हम सब मास्ति मा का शांती पूजन करेंगे हां और इस भी मामा की बातें श्राप नहीं बननी चाहिए मान लो शिवप्पा मानलो शिवप्पा तुम मानलो मानना ही चाहिए तुम्हें हाँ अगर फिर भी नहीं मान रहें तो लो मैं तुम्यारे प्यर झूता हूं शिवप्पा रुकिए पापा अब तुम्ही बताऊ मैं क्या करूँ बेटा accordance गुस्सा भोल जाने के लिए अगर चूने की जरूरत है तो मैं चूँँगा यह तु पैर चूएगा तेरा बाप चूएगा यह किसी ने भी पैर चूआ तो समझो मैंने चूआ बीमा जी आप तो बिल्कुल पैर पढ़ने की बात मत कीजिए आप हमारे लिए माता हैं इस पू आगे रहकर यह पूजा करवाऊंगा जैवास्पिली मा पूजा करेंगे लोग जंगल में खुसाए है क्या है नहीं मतलब श्रार को सविकार किया है मुझे गाओं में या कि पतानी होगी अ आगे तेघी बात में कैसे मानू तुम उस्राय बात मान इसे हो तुम मेरे भी माननो यह क्या हो रहा है इसे भी मामा बेटी क्या हो गया तुम्हें भी मामा नहीं किया कि हमने उस दिन जो चड़ावा चड़ाया था वह पानी से निकल के बाहरा गया हमारी पूजा स्वीकार रही हुई नाश होगा सर्वनाश होगा मास्तिम मा को जल्बंधन किया है उसकी आखों पर पट्टी बादी है ताकि वो हमें ना देख सके हमारी आवाज वो ना सुन पाए इसलिए कान बंद किये हैं तो हमसे बात ना कर सके इसलिए उसका मूँ बंद कर दिया है हम सब लोगों को एको कर लड़न होगा देवी मा की वंदना इत्मा आसान काम नहीं है उसकी वज़े से मेरी तांत्रिक मंतर शक्ती शिर्ण हो सकती है वहां की देवी मास्ती मा को पानी में बंधक बना लिया है मैंने वहां आप किसी भी तरह की दुष्ट शक्तियों का और भूत प्रेत का साया नहीं रह पाएगा सुना है वहां किसी आउरत के अंदर कोई आत्मा है जो हमारी बातों को लोगों तक पहला रही है वो एरिया जिस आफिसर के अंदर में उससे बोलिये कि वो उस आउरत से पूछताश करें जो सच है वो बाहर आ जाएगा हमारे पास समय बहुत कम है हमारा ओप्रेशन सक्सिस होना चाहिए ओ कम आन आप एक पढ़ी लिखी लड़की है पीएश्टी होल्डर है फिर भी कह रही है कि आपकी बॉडी में बूत आता है अजीब बात है मुझे कुछ नहीं बता सर्थ सेरिस्ली मुझे इन सब के बारे में कोई आइडिया नहीं है यह सब होने से पहले मुझे चक्कर आता है और फॉर्सफुली कोई मेरी बॉडी में घुस रहा है ऐसी फिलिंग होती है सर्थ उसके बात मुझे कुछ नहीं रहता जब मैं आखे से खोलती हूं तो लोगों से खिरी रहती हूं मुझे कुछ भी समझ नहीं आता सा इस गाव की भलाई के लिए हमें हमारी मा को इस बंधन से मुक्त कराना ही होगा क्या हुआ है ठीक है तो अब क्या करें आज के बाद पानी में उतरने वाले किसी इनसान को मेरे साथ पूजा में बैठना होगा मेरे मंत्र से बांधे हुए पत्थर को पाली में उतर कर देवी के चर्णों पर रखे तो बंधन खुलेगा आखें खुलेंगी कान खुल जाएंगे ऐसा ही करो शुद्र शक्ति हाथ में रहेगी तो जान भी जा सकती है जान की कुर्बानी कौन देगा कौन ये काम करेगा मैं करूँगा मैं करूँगा मामा मैं करूँगा मैं करूँगा मैं करूँगा करूँगा आखें झाल झाल बेटी अकेले क्यों बेठी हो तुमारे मामा पानी के अंदर गे है इसनिए ये लोग खिलो ना खेलती रहो मामा अभी बाहर आ जाएंगे टीक है ना बेटा कितने अच्छे हो तुम बहुत प्यारे हो जो जो लोरी मैं गाओंगी उसे सुनकर तुम सो जाओगे बहुत अचा बहुत है गहुत आँचे पाओंगे तुम वहुत आँचे उसे नाओंगे तुम मास्ती बाहर आगया है सब लोग ऐसे क्यों खड़े हैं मास्ती पापा पापा क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ पापा मेरी नातिन नातिन चले गई अब कभी नहीं आए कि मास्ती यह देगे क्या हुआ प्लाव मरे अब क्या हुआ है पापा अपने पजिए मेरी बच्ची को किसने मारा है किसने किया ऐसा भाई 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 भूल किसने मारा भाई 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 कि लोने बीचरे वाला नी बच्ची के हाथ में किलोना देकर चलाएं कि अख भाई इसी अविटनेस आपकी इसी बात पर में सरकार तक अपनी बात पाँचाओ मचली पकड़ने वाले ने लगता है कि मचली पकड़ने के बैंबू में डाइनामाइट रखा था और वो ब्लास्ट हो गया बच्ची मर गई इस वक्त मैं बहुत टेंशन में हूँ रास्ता छोड़ दो नहीं तो गोली तुम्हारे सीने में उतार दूंगा सुन यह सब करने के पीछे तेरा ही हाथ है यह मैं अच्छी तरह से जानता हूँ अपने लोगों के लिए मैं अपनी जान देने के लिए भी तयार हूँ उस बच्ची को किसने मारा बता किसने मारा उस बच्ची को किसने बोल बच्ची को किसने मारा मेरी बच्ची को बोल तुम बस पांच मिनट रिलेक्स होकर मेरी बात सुनो मैं तुम्हें सब बता और इसके लिए वो लोग मुझे ब्लैक मिल कर रहे थे यो वाइफ एंड डॉर्टर और सेव विद अस एक्सक्यूज मी सर हलो मिस्टर आरेफो यो वाइफ एंड डॉर्टर और सेव विद अस तुम हमारे ओप्रेशन में सपोर्ट नहीं करोगे तो जो होने वाला है वो टेलिग्राम में लिखती है मैंने ये चेस का खेल है फैसला तुम्हारा होगा और खेल मेरा होगा मेरी बीवी और बच्चे को एक ट्रेन में रखा है उन्होंने अगर मैंने उन लोगों की मदद नहीं की तो वो लोग इस ट्रेन में ब्लास्ट कर देंगे तुम और तुम्हारे लोग मेरी मदद करेंगे तो इन सब को बचा सकते हैं किसी भी वज़े से सरकार को पुलिस डिपार्टमेंट को या हमारे डिपार्टमेंट को यह बात पता नहीं चलनी चाहिए कि बहुत होश्यारी से हमें यह काम करना होगा देखो जल्दबाजी बिल्कुल मत करना उनका सारा ध्यान तुम पर है अगर तुम ऐसा कुछ कर सको कि वो तुम्हें पैचान न पाएं तो अच्छा रहेगा मस्टी तुमी प्लीज मस्टी मास्ती, मास्ती, वो लोग तुम पर हमला करने वाले है, क्योंबी, कैफुल, पर फिरा, क्योंचर, दिंद, देशी ओर, खिर देशी मुद्ली, के वाम है, क्योंचर, देशी, वोज रंद, की वाम टूर면, वो देशी, क्पिश्vida, वोग cit, वोगत विजए्ड़्यन की विर खिरा फिर नहाओ बंद, वोगतर, वोगतर, बंद, क्योंब वेन एविए्ग ध इतना आसान नहीं है इस ट्रेन को असी करी और आसन के बीच ही कहीं फॉरेस्ट में रुखवाना होगा ऐसा हुआ तो पोचस के बीच में जो कम्यूनिकेशन है वो टूट जाएगा तभी अपना ओपरेशन सक्सेस्फुल होगा पादजी मुझे छोड़ था बेटा कहा है बाकी के लोग बोल कहा है वो लोग समीन के अंदर चिपकर बैठे है मेरी बच्ची को किस ने मारा पैसो का लालच दिया तो ये पाप मैंने ही कर दिया है गलती की इतने दिनों ते किस राज को छुपा कर बहुत बड़ी गलती की चे और कॉन्फिडेंस हो और कॉन्फिडेंस मास्तिमा का बंधन छोड़ गया है कोई भी भूल हुई तो हमारी चांद को खत्रा है अब ये ओपरेशन बहुत मुश्किल लग रहा है कितनी भी मुश्किले आने दो कुछ भी होने दो ये ओपरेशन नहीं रुकेगा मैं आगे कदम रखूँगा पीछे चलने की मेरी आदत नहीं है कुछ बहुत मुशब ओपरेशन रहा हिदο परेशन ही कि उनकन करसा मुश्किले वीया है त Dew Reag कर्षें आरकांगर उन्हें आरकांगर लगानने कि अूखेंगर को याने करता है कि अबस्तिताओ नगें अबस्तिताओ। उन्होरा करें उन्होरान से करेंगे आ गुरा दी हैं प्रदी δाssenे चलहां करेंगे आ आम झाल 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 झाल